दोस्तो घर बैठे ओनलाइन अधार लिंकिंग की एक और वीडियो आप लोगों के सामने हैं और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम इंडियन बैंक में किस तरीके से घर बैठे ही अपना अधार कार्ड लिंक कर सकते हैं और दोस्तो इतना ही नहीं इस प्रोसेस को दूत्तो जीकिएगा अगर आपके पास इंडियन बैंक का अकाउंट है और आप घर बैठे ही अपना अधार कार्ड लिंक करना चाहते हैं तो और या फिर इन्फेसिया ओसे लिंक करना चाहते हैं तो लेकिन इसके अलाबाव अगरा आप पास पनजाब निसनल बैंक, कैनेर बैंक बैंक ऑफ बरोदा इन सारे बैंकों के अगर आप चाहते हैं कि हम घर बेठे कैसे लिंक करें तो उसकी वीडिए उसकी वीडियो मैंने पहले ही चेनल पर डाल दी है आप वीडियो के डेस्किप्शन बॉक्स या फॉराय बेटन से देख सकते हो विडियो और follow कर सकते हो है steps को तो चलिए अभी देखते हैं कि इंडियन बैंक में किस तरीके से घर बैठे आउनलाइन अधार सीडिंग किया जा सकता है इसके लिए आपको सबसे पहले अपने किसी ब्राउजर को open कर लेना है और उसके बाद वहाँ पर इंडियन बैंक सर्च क कर Curryंगे तो आपको दो लिंक मिलेंगे तो दूसरे वाले लिंक पे आप टिलिक करोगे तो वहाँ से आप जो है सिर्फ क क्यूआ इस टाइप का अधार Angry प्रोसेस कर सकते हो मतलब सिर्फ bank में होगा लेकिन दूसरे link को अगर आप follow करते हो ना तो वहां से आप NPCI के server से भी अपने account को dbt के लिए link कर सकते हो हाथो हाथ तो चलिए सबसे पहले हम उसी link को follow करते हैं जहां से हमारा दोनों काम हो जाए एक तरफ तो bank में भी अधार कार्ड लिंक हो जाए और दूसरी तरफ हमारा NPCI से dbt के लिए link कर दिया जाए तो सबसे पहले इस link पर आपको click करना है link पर click करेंगे उसके बाद आपके सामने एक OTP जाएगी उस OTP को यहां पर दर्ज करके फिर submit कर देना है फिर जैसे ही आप OTP डाल के submit करोगे आपका successfully OTP verify हो जाएगा फिर आपके सामने एक नया page खुलेगा जहां पर आपको देना है अपना अधार number फिर आप अपना अधार number दे कर submit करेंगे तो जैसे ही आप अपन से यह पूछेगा कि आपका जो bank है कोई दूसरा bank वो already seeded है या फिर नहीं NPCI से तो अगर आपका कोई bank NPCI से link है तो yes करेंगे उसके बाद उस bank को select करेंगे जो bank आपका पहले से link है और अगर आपका कोई bank link नहीं है NPCI से तो no पे click करके आप submit कर देंगे 24 घंटे के अंदर यानि Indian bank के अंदर किस तरीके से हम घर बैठे अपना धार कार्ड लिंक कर सकते हैं वो process उमीद है कि वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करके channel को subscribe करिए और कोई भी सवाल है तो वो comment section में जरूर लिखिएगा मिलते है किसी नई वीडियो में DJ Zazad, thank you